Hey everyone, welcome to Ernest IAS Academy. उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे और आप लोग की तैयारी भी काफ़ी ज़बरदस्त चल रही होगी। आप हमें देख पा रहे होंगे यूपीएससी के वेबसाइट पे और इस पे हम आए हैं क्योंकि इस पे एक ज़बरदस्त न्यूज़ आया है और वो आया है NDA एग्जामिनेशन के रिगार्डिंग। तो काफ़ी ज़बरदस्त है और ये भारत में पहली बार हो रहा है। यूपीएससी सीएससी जो एग्ज़ाम कंडक्ट करवाएगी NDA एग्ज़ाम में भारत में पहली बार हो रहा है। यूँ कहे तो इंडिया का यह पहला एग्ज़ाम हो रहा है जिसमें अब वुमेंस को यहाँ पे देखिए National Defence Academy and Naval Academy examination second twenty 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 one schedule of fourteen eleven दो हज़ार इक्कीस only for women candidate. तो ये काफ़ी ज़बरदस्त न्यूज़ है। महिलाओं को अब मौका मिलेगा, जो भी वुमेन है उनको अब मौका मिलेगा, अब वो नेशनल डिफेंस एकेडमी में भाग ले सकती हैं, पार्ट ले सकती हैं। और इसका फॉर्म आया है सिर्फ और सिर्फ इस कैंडिडेट को वुमेन ही फिल कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए ओनली फॉर वुमेन। अब इसमें क्या-क्या प्रोसेस है, कैसे कैसे इस फॉर्म को फिल करना है, अब इसके ऊपर हम बात कर लेते हैं। तो क्लिक पे आप यहाँ पे क्लिक कर दीजिएगा तो यहाँ पे देखिए संघ लोक सेवा आयोग और यहाँ पे दिया गया है राष्ट्रीय रक्षा अकेडमी तथा नौसेना अकेडमी परीक्षा और यहाँ पे सब कुछ दिया गया है। और ये आपका रजिस्ट्रेशन हमेशा आपने देखा होगा कि यूपीएससी जो भी एग्ज़ाम कंडक्ट करवाती है उसमें दो पार्ट में रजिस्ट्रेशन होता है, पार्ट वन और पार्ट सेकेंड में आपका रजिस्ट्रेशन होता है। notification आज ही आया है चौबीस नौ दो हज़ार इक्कीस को और इस notification को कैसे आपको फिल करना है, किस तरह से आपको किन किन चीज़ों को ध्यान देना है, इन तमाम चीज़ों के ऊपर हम बात करने वाले हैं। तो आइए एवरीवन अब हम इसके ऊपर बात करते हैं और देखते हैं कि क्या है खास। आवेदन को ध्यान देना चाहिए, आवेदक आवेदकों को यहाँ पे देखिए आवेदक को ध्यान देना चाहिए कि प्रत्येक केंद्र में आवंटित उम्मीदवारों की संख्या सीमित होगी। केंद्र का आवंटन पहले आवेदन पहले देखिए इसमें जाहिर सी बात है, कहने का मतलब ये है कि जो पहले आएगा उसको जो सबसे पहले फॉर्म भरेगा उसको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलने वाला है। पहले आवेदन पहले आवंटन, यहाँ पे ये रखा गया है पहले आओ तो यहाँ फर्स्ट अप्लाई फर्स्ट अलॉट, या जो पहले अप्लाई करेगा उसको पहले अलॉटमेंट मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप देखिए कि आधार पर किया जाएगा और केंद्र की निर्धारित सीट भर जाने पर इसे रोक दिया जाएगा। अब जितने भी सीट यहाँ पे दिए गए हैं अगर वो सीट भर जाएगा तो उसके बाद आप फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो ये काफ़ी ज़रूरी है, जितना जल्दी हो सके आप लोग फॉर्म फिल कर लीजिएगा, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे, यहाँ पे application should not, should note that there will be the ceiling on the number of the candidate allotment to each of centres. जो भी यहाँ पे सेंटर बनाए जाएंगे, भारत में जो भी सेंटर बनाया गया है उस सेंटर पे जितना अलॉट, अगर दस महिलाओं को अलॉट किया गया है तो वहाँ पे सिर्फ दस ही girls फॉर्म फिल कर सकती हैं, दस ही women फॉर्म को फिल कर पाएंगी। इस चीज़ को आपको ध्यान में देना है। यानी कि जो आपको चूज करना है सेंटर, उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आपको पहले अपना फॉर्म फिल करना होगा। तो आइए देखते हैं पार्ट वन में क्या दिया गया है और किन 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 बातों पे आपको ध्यान देना है। तो कैंडिडेट को यहाँ पे एडवाइस किया जा रहा है कि वो आवेदन पत्र भरने से पूर्व कुछ यहाँ पे जो महत्वपूर्ण सूचनाएं हैं उसको पढ़ने की बात किया जा रहा है। आवेदन पत्र भरने के लिए आपको इस वेबसाइट पे जाना है और इस वेबसाइट पे जाने के बाद आपको फॉर्म फिल करना है। आठ दस दो हज़ार इक्कीस तक आपका फॉर्म फिल हो, होगा। एवरीवन आपका आज फॉर्म आ गया है और ये आठ अक्टूबर तक आपका फॉर्म शाम को छः बजे तक आप भर पाएंगे। तो इस चीज़ के बारे में बात किया गया है। दूसरी बात ये की जा रही है कि आपका जो फॉर्म होगा, application form होगा, वो दो भाषाओं में अवेलेबल होगा। पहला होगा अंग्रेजी, दूसरा होगा इंग्लिश। लेकिन लेकिन यह केवल अंग्रेजी भाषा में ही भरा जा सकता है, इस बात बारे में बात किया जा रहा है। यहाँ पे दो भाषाओं में application form आपका अवेलेबल होगा, एक होगा अंग्रेजी, दूसरा होगा हिंदी। लेकिन आपका यहाँ पे जो फॉर्म फिल होगा वो सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश भाषा में ही आप फॉर्म फिल कर पाएंगे। आवेदन दो भागों में भरा जाएगा, दो पार्ट में भरा जाएगा, वो मैंने आपको बता दिया है पहले ही। पंजीकरण वन में आपको क्या क्या आपको फॉर्म भरना, क्या क्या आप करेंगे, तो यहाँ पे दिया गया है कि यहाँ पे आपको सामान्य जानकारी भरनी है पार्ट वन में। दूसरे में आपका पेमेंट होगा, ठीक है, सिग्नेचर होगा, फोटोग्राफ्स होगा, आइडेंटिटी प्रूफ होगा, identity photo identity card documents आप भरेंगे, इन तमाम चीज़ों को रखा जाएगा। और साथ ही जो सबसे अच्छी बात यह है कि आपको इसमें किसी तरह का कोई भी पैसा नहीं लगने वाला है। यस एवरीवन, इसमें आपको कोई भी पैसा नहीं लगने वाला है। जो इसमें जो भी शुल्क है वो पूरी तरीके से माफ़ हो रहेंगी आप लोगों के लिए, क्योंकि यूपीएससी जो भी एग्ज़ाम कंडक्ट करवाती है उसमें महिलाओं महिलाएं जो लड़कियां हैं, जो एलिजिबल कैंडिडेट हैं, उसके लिए एक रुपये भी नहीं लगता है। फीमेल्स कैंडिडेट को एक रुपये भी नहीं लगता है, इसमें भी वैसा ही होने वाला है। इन तमाम चीज़ों को आपने देख लिया होगा। अब इसमें क्या कहा जा रहा है कि अब कुछ नहीं है, जो फ़ोटो का साइज़ होगा वो इसके बारे में बात किया जा रहा है। तो ये आप लोग को पता होगा कि बीस के बी, पचास के बी, तीन सौ के बी, ये तमाम चीज़ें आप लोगों को पता होगा। तो मैं इसे डायरेक्टली स्किप कर रहा हूँ, आगे बढ़ता हूँ। और यहाँ पे जैसे ही आपका ये सारा पढ़ लेंगी तो उसके बाद आपको यस पे क्लिक करना है। तो यस पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो इस तरह से आपका पॉपअप खुल करके आ जाएगा, जहाँ पे आपको आपका ना नाम लिखना है, डेट ऑफ बर्थ लिखना है, फादर के नाम लिखना है, फिर मदर का नाम लिखना है, फिर आपका नेशनलिटीज़ नेशनलिटी क्या है ये देना है। तो नेशनलिटी पे एक बार क्लिक करके देखते हैं तो इसमें इंडियन है एंड अदर्स है। उसके बाद यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ कौन सी महिला भर सकती हैं, तो जो मैरिड हैं वो फॉर्म ये फिल नहीं कर पाएंगी। यस, ये बहुत बड़ी जानकारी है कि जो महिला जिनकी शादी हो चुकी है उनके लिए ये फॉर्म बिल्कुल नहीं है। इसके लिए अनमैरिड होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अनमैरिड महिलाएं ही इसकी फॉर्म को फिल कर पाएंगी, ये चीज़ आप देख लीजिए। फिर उसके बाद क्या है कि आपको कम्युनिटी समुदाय में आप जाएंगे तो यहाँ पे तमाम चीज़ें पूछी जा रही है। जैसा कि आपने देखा है कि यूपीएससी ने बहुत सारा चीज़ें अपडेट किया था यूपीएससी सीएसई में, तो यहाँ पे भी देख लेते हैं, कोई एक कोटा उठा लेते हैं, ओबीसी ही ले लेते हैं। तो यहाँ पे अगर आप क्रीमी लेयर सेलेक्ट करते हैं कि आप क्रीमी लेयर में हैं तो यस कीजिए, अगर आप क्रीमी लेयर में नहीं है तो नो कीजिए। आप नो करेंगे तो क्या आएगा आपके पास वो हम देख लेते हैं। अगर आप क्रीमी लेयर में तो आपसे कम्युनिटी सर्टिफिकेट पूछा जाएगा और जिसने जे जहाँ से आपकी इश्यू हुई है उसके बारे में आपको फिल करना पड़ेगा। तो ये बहुत ज़्यादा ध्यान देने की बातें हैं, तो इसके ऊपर ध्यान दीजिएगा। साथ ही आपका सर्टिफिकेट, आपका कम्युनिटी सर्टिफिकेट कब इश्यू हुआ था इसके बारे में भी लिखना है। अगर आप माइनॉरिटीज़ में आते हैं तो यस कीजिए, नहीं आते हैं तो नो कर दीजिएगा। फिर उसके बाद सिलेक्ट योर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में यहाँ पे ट्वेल्थ, यहाँ पे देखिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में क्या क्या दिया जा रहा है। तो यहाँ पे एपियर, जो एपियर कैंडिडेट है ट्वेल्थ क्लास में, ठीक है, वो भी इस फॉर्म को फिल कर सकता है। और यहाँ पे उनसे फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड मैथ यहाँ पे मैंडेटरी किया गया है। और साथ ही appear candidate twelfth class for tenth plus two second pattern of school, मतलब कि ये, ये यही सारी बातें दी गई है कि ट्वेल्थ पास होने चाहिए और आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ ये सब चीज़ें होनी चाहिए। तो क्वालिफिकेशन में आपका ट्वेल्थ प्लस टू का है, तो यहाँ पे टेन प्लस टू या ट्वेल्थ का है आपका क्वालिफिकेशन, यही आपकी क्वालिफिकेशन है। यहाँ पे ग्रेजुएशन, पी पीजी वगैरह ये सब ऐसा कुछ नहीं मांगा जा रहा है। अगर आप सिंपली पास हैं ट्वेल्थ तो आप फॉर्म भर सकते हैं, साइंस बैकग्राउंड से होना चाहिए। उसके बाद आपका यहाँ पे एड्रेस डालना है, ईमेल डालना है, फिर आपको अपना अल्टरनेटिव ईमेल डालना डालना है, मोबाइल नंबर डालना है और उसके बाद कंटिन्यू कर देना है। कंटिन्यू जैसे ही करेंगे तो आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा और आप सेकेंड पार्ट पे चले जाएंगे। अब हम बात कर लेते हैं कि ये भारत में पहली बार हो रहा है, तो आज से पहले जो भी महिलाएं जो पास कर चुकी हैं आपके टेन प्लस टू यानी कि ट्वेल्थ पास हो चुकी हैं, क्या उनके लिए फॉर्म है या है, है या नहीं है, वो ग्रेजुएशन कर चुकी हैं या पीजी कर चुकी हैं तो उनके लिए फॉर्म है या नहीं है। तो एज लिमिटेशन क्या दिया गया है, अब एज लिमिटेशन के बारे में थोड़ी सी बात हम कर लेते हैं कि एज के ऊपर क्या बात किया गया है। तो यहाँ पे जन्म तिथि के बारे में दिया गया है और यहाँ पे एज रिलैक्सेशन मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, अब उससे हम एक बार देख लेते हैं। तो यहाँ पे हमने इन तमाम चीज़ों के बारे में देख लिया है। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी, और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, रेट कीजिएगा, रिव्यू कीजिएगा और शेयर करना मत भूलिएगा। और साथ ही एक और चीज़ मैं बता दूं कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और एक और अपडेट है लास्ट कि और कौन-कौन से में आपके फॉर्म आए हैं यूपीएससी सीएसई के लिए, यूपीएससी ने कौन-कौन से फॉर्म निकालने हैं, सॉरी। तो यहाँ पे देखिए इंजीनियरिंग सर्विसेज प्रीलिम्स का आपका फॉर्म आ चुका है और साथ ही आपका कंबाइंड जियो साइंटिस्ट का भी फॉर्म आ चुका है, तो ये भी आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। Thank you so much everyone. अगर कोई क्वेश्चन आपके पास हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके डालिएगा। Thank you so much everyone. जय हिंद।